Welcome guys, तो आपको फिर से स्वागत है Real King Official में। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो न्यू टी टेन सीरीज चालू हो रहा है ट्रिनिडैड टी टेन ब्लास्ट, उसका आज फर्स्ट मैच खेला जाएगा SCK VS LBG के बीच में। इस मैच के बारे में आपको पूरा डिटेल्स में बताएंगे, कौन सा प्लेयर ऐसा है जिसका सिलेक्शन एक या दो परसेंट है, लेकिन वो प्लेयर अगर खेलेगा तो आपको एक तरफा विनिंग करवा सकता है। कौन आज ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस का सबसे अच्छा दावेदार है, कौन किसको सिंगल लीग में कैप्टन वाइस देना, सब कुछ आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। बस पूरा वीडियो को वॉच करना। और ये टूर्नामेंट जब अगले साल हुआ था तब मैंने पर्सनली और मैंने चैनल, मेरे चैनल वाले, मेरे फैमिली वाले बहुत विनिंग किए थे, ठीक है। लगभग 80% से ऊपर हमारा क्लीन स्वीप रेशियो था इस सीरीज़ में। तो पूरा सब कुछ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, प्रूफ वगैरह सब कुछ, ठीक है। तो टेलीग्राम में जाओ और फाइनल आफ्टर लाइन और फाइनल टीम भी आपको टेलीग्राम में मिलने वाला है। तो टेलीग्राम में जुड़ना ना भूलना, टेलीग्राम का लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाना। इस मैच के बारे में अगर आपको बताऊँ तो ये मैच खेला जाएगा Brian Lara stadium West Indies में। वेदर क्लियर रहेगा, एवरेज इसके यहाँ पे हंड्रेड से हंड्रेड टेन तक होता है। सेकेंड इनिंग जो बैटिंग करता है, मतलब, अ, जो लोग चेस करता है उनका विनिंग चांसेस ज़्यादा रहता है इस ग्राउंड पे। टॉप परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस के बारे में अगर देखा जाए दोनों टीम से, जेसन मोहम्मद ठीक ठाक खेला है, नाइनटीन मैच में थर्टी रन, तो बैटिंग से कुछ खास किया नहीं है इस ग्राउंड पे। और अगर बॉलिंग के बारे में बात करें, शिवा शंकर सात मैच में सात विकेट, मार्क दयाल आठ मैच में आठ विकेट, सियोन हैकेट दस मैच में नौ विकेट, जॉ-, जॉन डूस जगत सर आठ मैच में सात विकेट, ठीक ठाक ही है। रिसेंट कुछ मैचेस के बारे में बात करूँ तो बैलेंस हुआ है लगभग, अ, जो लोग चेस किया है वो तीन मैच जीता है, जो लोग फर्स्ट बैटिंग किए दो मैच जीता है, तो थोड़े बहुत एडवांटेज आता है जो सेकंड बैटिंग करता है। अभी सोका किंग्स के बारे में बताएंगे, उनका प्लेइंग क्या, प्लेइंग इलेवन क्या होने वाला है, स्क्वाड डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले नाम आता है जेसन मह-, महमूद के बारे में। लास्ट जो टी टेन, अ, सेशन हुआ था उस पर दस मैच में एट्टी का इसका बैटिंग का एवरेज है, तीन विकेट भी है दस मैच में, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर देगा, साथ ही साथ बैटिंग ओपनिंग करने आएगा, काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। रिसेंट भी फॉर्म ठीक ठाक ही जा रहा है। सुनील नारिन ओपनिंग के साथ साथ दो ओवर कंफर्म करके देगा, एज अ कैप्टन भाई इसका बहुत अच्छा ऑप्शन है सिंगल लीग का। लास्ट सीरीज में एक, एक सौ का इसका एवरेज है, दो सौ अठारह रन सात मैच में, चार विकेट भी इसके नाम है, तो आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। नादिम मोहम्मद रिसेंट में नौ ट्वेंटी फोर रन किया है, तीन नंबर पे आना है, चाहो तो लेके जा सकते हो। क्रिस्टियन कालीचरण दस मैच में एक सौ छब्बीस रन, twenty three, twenty, thirty seven, सोलह, थर्टी टू, तो ठीक ठाक ही जा रहा है रिसेंट फॉर्म, चाहो तो लेके जा सकते हो।
डी चार्लेस बेसिकली बॉलिंग करना इसका मेन काम है, दो बार कंफर्म करके देगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अच्छा बॉलर है, ठीक है। रिसेंट में एक मैच में एक विकेट, एक मैच में दस रन प्लस एक विकेट और तीन मैच में नौ विकेट। रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है लेकिन अच्छा बॉलर है, ठीक है। एंड्रे ब्राउन, इसका रिकॉर्ड अभी तक मुझे नहीं मिला है। ए, आ, एक ऊपर रिसेंट में कुछ खास नहीं है। वेवन डुंकन, इसका भी रिकॉर्ड अभी तक मिला नहीं है, अगर मिल जाएगा मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। साइन हैकेट दस मैच में सोलह रन, एक सौ साठ रन और नौ विकेट। बॉलिंग के साथ साथ आपको बैटिंग से भी पॉइंट दे सकता है, ऊपर बैटिंग करना आता है, ठीक है। अच्छा, जो फाइनल ऑफिशियल लाइनअप आता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर साइन हैकेट ऊपर आएगा बैटिंग करने तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि बॉलिंग के साथ साथ फिर आपको बैटिंग भी देगा, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। तो ऑफिशियल जो फाइनल लाइनअप आएगा वो मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, ठीक है। उस हिसाब से टीम बनाना, ये अगर ऊपर आएगा तो इंपॉर्टेंट होने वाला है। जे सेल्स कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है रिसेंट में। शिवशंकर बेसिकली बॉलिंग करता है, दो विकेट, एक wicket, zero wicket, did not bat, zero wicket, दो ओवर कर सकता है अगर खेलेगा तो, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। जॉन डूस जेगस सर नौ मैच में एक सौ सत्तर रन, सॉरी एक सौ सत्तर का एवरेज और छः विकेट इसके नाम है, ठीक है। तो बेसिकली बॉलिंग करता है ज़्यादातर, राइट आर्म ऑफ ब्रेक करता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है अगर खेलेगा तो। चादियन डेमोन्ड नौ मैच में सात विकेट इसके नाम है, ये भी बॉलिंग करता है, अगर खेलेगा दो ओवर कंफर्म करेगा, डेथ में एक ओवर कर सकता है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अखिल मोलोन इस स्क्वाड में ग्यारह मैच में सात विकेट इसने ऑलरेडी ले चुके हैं लास्ट सेशन में, और रिसेंट में फॉर्म ठीक ठाक ही जा रहा है, एक विकेट, एक दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, हर मैच में विकेट ले रहा है, ठीक है। तो पूरा स्क्वाड के बारे में मैंने बता दिया, लगभग तेरह चौदह प्लेयर के बारे में बता दिया। तो इसमें से ग्यारह प्लेयर खेल सकता है, ठीक है। तो ऑफिशियल लाइनअप के हिसाब से कौन कौन सा बैट्समैन ऊपर आएगा, कौन सा बॉलर नीचे आएगा, वो हमको पता चल जाएगा। अगर पता चल जाएगा वो हम फाइनल टीम में जो ऑफिशियल लाइनअप आने के बाद जो फाइनल टीम हम लोग बनाते हैं उस पर हम सही कर देंगे, ठीक है। अभी बस स्टार्ट देख लीजिए और जब ऑफिशियल लाइनअप आएगा लाइनअप के बाद तब टीम बनाना, ठीक है। तो स्टार्ट आपको मैंने दिखा दिया किसका फॉर्म अभी जा, ठीक जा रहा है, रिसेंट में कौन अच्छा खेल रहा है, सब कुछ बता दिया है। तो इस टीम के बारे में अगर बताऊँ, नेक्स्ट टीम के बारे में, लेदर बैक जायंट्स के बारे में, सबसे पहले नाम आता है Leonardo Julian. Leonardo Julian T ten series में दस मैच पे दो सौ पंद्रह रन किया है, रिसेंट में eighteen one thirty two twenty seven thirty two, तो ठीक ठाक ही रिसेंट फॉर्म जा रहा है और काफ़ी अच्छा बैट्समैन भी है, ओपनिंग करने आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है।
के ओथले, देखिए इसका भाई रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, हिटर बैट्समैन है, ठीक है। ये अगर 10-15 बॉल खेल जाए तो मान लो 30 प्लस रन तो बना ही देगा ये। 36, 43, 27, 43 इंपॉर्टेंट प्लेयर है, काफ़ी अच्छे फॉर्म से गुजर रहा है, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर ये भी है। मार्क दयाल, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बॉलिंग के साथ साथ ऊपर बैटिंग करते हुए आपको दिख जाएगा, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है। As a single captain vice का भी अच्छा ऑप्शन है। एवर्ड निकलसन आठ मैच में एक सौ फोर्टी रन, वन फोर्टी रन और रिसेंट में fifty one did not bat fifty four four, चार या पाँच नंबर पे आपको बैटिंग करते हुए दिख सकता है। खेलेगा तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ये भी एक हीटर बैट्समैन है, अगर खेलेगा तो एक तरफा खेलता है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना। एस बतो सिंह रिसेंट में एक one sixty four did not bat fifty five zero run, तो इसका भी ठीक ठाक है, अगर ऊपर आएगा इंपॉर्टेंट है, मिडिल ऑर्डर में आएगा तो ड्रॉप कर सकते हो। फिर यहाँ से नारद का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं। और डेंजिल एंथोनी बेसिकली बॉलिंग करता है, अगर खेलेगा तो डेथ में एक ओवर कर सकता है, शुरू में एक ओवर करेगा, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर विकेट रिसेंट में कुछ खास किया नहीं है, पाँच मैच में दो विकेट ओनली, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छा है, ठीक है। रिशाद हैरिस नौ मैच में चार विकेट इसके नाम है, ठीक है, और zero wicket one wicket zero wicket zero wicket zero, तो खास ये भी कुछ खास फॉर्म से गुजर नहीं रहा है, तो ड्रॉप कर सकते हो। क्यू बेबल कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। डैमिनो इसका रिकॉर्ड देखा जाए तेरह रन एक विकेट एक wicket zero wicket zero wicket. Part time bowling करता है, दो ओवर मिलेगा या नहीं मिलेगा कंफर्म नहीं है, लेकिन एक ओवर कंफर्म करेगा, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, ठीक है। यानिक करिया रिसेंट में इसका रिकॉर्ड देख लीजिए, तीन विकेट दो विकेट तीन विकेट जीरो विकेट एक विकेट। लेग ब्रेक करता है और टी ट्वेंटी बोलो टी टेन में जो लेग ब्रेक करता है उनका लगभग उनका विकेट लेने के चांसेस ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है यानी करिया। मार्लन रिचर्ड्स छः मैच में चार विकेट इसके नाम है, पार्ट टाइम ये भी बॉलिंग करता है, कभी कभी बॉलिंग करता है, कभी कभी नहीं करता है, ठीक है। होप करते नहीं खेलेगा, लेकिन खेलेगा तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना। अंसिल भगवान दस मैच में सात विकेट इसके नाम है, दस मैच में सत्रह ओवर इसने किया है, ठीक है, तो लगभग दो ओवर कर सकते हैं हर मैच में, इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है। रिचर्ड हैरिस इसके मैंने बता दिया है, हालांकि रिसेंट में कुछ फॉर्म खास नहीं है, विकेट भी उतना नहीं मिला है, लेकिन नौ मैच में अठारह ओवर इसने बॉलिंग किया है, तो आप समझ सकते हो कितना अच्छा बॉलर है, हर मैच में इसने दो ओवर किया है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना। और दयाल ने आठ मैच में चौदह ओवर डाला है, तो लगभग हर मैच में इसने भी दो ओवर डाला है, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और यहाँ से ये भगवान जो दस मैच में सत्रह ओवर डाला है, तो लगभग दो ओवर डाला है, तो लेके जा सकते हो, ठीक है। जस्टिन गंगो, इसका रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है, तो छोड़ सकते हो। बेस्ट कैप्टन वाइस का ऑप्शन कौन कौन सा है? जेसन महमूद, सुनील नारिन, यानी करिया, मार्क दयाल, के ओटले, ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, ठीक है, सिंगल लीग और ग्रैंड लीग दोनों के लिए। तो लगभग मैंने टीम के बारे में बता दिया है। और इस टीम से, दोनों टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा है? जेसन मोहम्मद, सुनील नारिन, कालीचरण का चाहो तो लेके जा सकते हो। सायन हैकेट 10 मैच में 16 ओवर डाला है, साथ ही साथ ऊपर बैटिंग करने आता है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और जॉन रूस जेगसन 9 मैच में 17 ओवर डाला है, ठीक है, तो हर मैच में दो बार इसने किया लास्ट सेशन में, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है? और कोई भी नहीं है, ठीक है। लगभग चार पांच मैंने इंपॉर्टेंट प्लेयर इस टीम से बता दिया। और इस टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा है? एल जूलियन इंपॉर्टेंट है, के ऑटले इंपॉर्टेंट है, दयाल इंपॉर्टेंट है, तीनों हो गया, ठीक है। और यहाँ से रिचर्ड हैरिस काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, वाई गरिया ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एम रिचर्ड्स छः मैच में ग्यारह ओवर किया है, तो लगभग हर मैच में इसने भी दो ओवर किया है, तो चाहो तो लेके जा सकते हो, फिर ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। तो बता दिया मैंने इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा है। अभी चलिए डेमो टीम के बारे में आपको दिखाता हूँ। तो गाइज मैंने डेमो टीम बना लिया है। तो डेमो टीम में विकेट के सेक्शन में मैंने रहने वाला है एल जूलियन, बैटिंग सेक्शन में जे मोहम्मद, के कालीचरण, के ऑटली, बॉलिंग सेक्शन ऑलराउंडर सेक्शन में सुनील नारिन, हैकेट दयाल, हैरिस रहेगा। बॉलिंग सेक्शन में जे रस, एम रिचर्ड्स, वाई कैरी रहेगा। इस टीम में मैंने कैप्टन दिया है सुनील नारिन और जे मोहम्मद जो कि ओपनिंग करते हुए अच्छे बैट्समैन है, बॉलिंग भी कर सकता है। तो ये मेरा डेमो टीम है, ये मेरा फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको मिलेगा आफ्टर लाइनअप, तो उसका उस वो मिलेगा आपको टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक आपको एटी डिस्क्रिप्शन में, जाके जल्दी से ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। चलिए बाय।